तो एक और क्वेश्चन करने जा रहे हैं redemption ऑफ preference share के अंदर। हमने एक बार ओवरव्यू दे दूं, redemption ऑफ preference share में क्या देखा था कि हम preference share को जब रिडीम करते हैं तो हमें मेजरली यहाँ पे सीआरआर बनाना पड़ता है। अब या तो हम सीआरआर बना लेंगे या फिर क्या करेंगे, फ्रेश इशू कर देंगे। तो जितना फ्रेश इशू करेंगे बैलेंस फेस वैल्यू का सीआरआर बना दिया जाएगा। सीआरआर बनाने के लिए सोर्स कहाँ से लगेगा आपका, तो सर सीआरआर बनाने के लिए जीआर ले सकते हैं, पीएनएल ले सकते हैं, वर्कमैन कंपनसेशन, एनी रिजर्व, इनके थ्रू आप सीआरआर को बना सकते हैं। सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इसके बाद हमने देखा था कब सीआरआर कितना बनाना है, नहीं बनाना है, कुछ इस तरीके से क्वेश्चंस देखे और साथ के साथ हमने और भी कुछ नोट्स देख लिए थे और हमने एक क्वेश्चन करा जिसका पूरा बैलेंस शीट भी सीखा था, तो ये याद होना जरूरी है। अब आ जाते हैं हम यहाँ तक हमने नाइन तक क्वेश्चन कर लिया है। नाइन में बोनस इशू था। अब मेरे हिसाब से आपको ना बोनस इशू दोबारा करना इस सवाल को आपको बिल्कुल लगेगा ये तो सिंपल सी बात है। चलिए आ जाते हैं, यहाँ पे भी एक बोनस इशू की बात कही गई है, बोनस इशू जिसके वजह से हमने इस क्वेश्चन को छोड़ा था। अब नाउ हम करेंगे क्लियर। चलिए सर, ये आ गया हमारा मार्कर। चलिए भाई साहब, कहता है issue of debenture, debenture issue हुआ है, debenture issue of debenture for redemption है। डिबेंचर कहां से आ गया? ओके ठीक है ठीक है, टॉपिक डला हुआ है, टॉपिक को तो काट दो, कोई दिक्कत नहीं। हमारे पास क्या क्या गिवन है सर? हमें गिवन है पांच हजार preference share जिसका काम है सौ रुपए का एक, यानी पांच लाख का, नब्बे हजार इक्विटी शेयर है, सिक्योरिटी प्रीमियम में पैसा पड़ा हुआ है, जनरल रिजर्व में पैसा पड़ा हुआ है, सरप्लस के अंदर पैसा हुआ, पैसा ही पैसा है, करंट लाइबिलिटी। इसके बाद इधर कुछ हमें बातें बताया जा रहा है। फिर कहता है it was decided, इसने डिसाइड किया तीस जून दो हज़ार बारह को to redeem the preference share at a premium five percent. इसने डिसाइड किया कि जो हमारा कितने परसेंट, दस परसेंट जो हमारा preference share कैपिटल है ना पांच लाख का, उसको हम पांच लाख रुपए नहीं लौटाने वाले, उसके अंदर हम पांच परसेंट ऐड भी कर देंगे सर, पांच परसेंट प्रीमियम ऐड करेंगे। That is कितना हो जाएगा इसका, पच्चीस हजार और ऐड करके उनको लौटाएंगे। कहता है टू फाइनेंस फॉर redemption, इसको redemption को फाइनेंस करने के लिए ऑल इन्वेस्टमेंट वर रियलाइज, यानी सर पैसा कहां से दोगे, फाइनेंस का मतलब है पैसा देना, पैसा दोगे कहां से, मतलब रिजर्व का इस्तेमाल करना एक अलग बात है और उसको कैश में पैसा देना अलग बात है। तो बोला इसको फाइनेंस करने के लिए हम इन्वेस्टमेंट को जाते हैं बेच देते हैं। कहता है all the investment were realise as market value and, कहता मार्केट वैल्यू, यानी ये सर कितने का इन्वेस्टमेंट है, तीन लाख का इन्वेस्टमेंट है, मार्केट वैल्यू क्या है दो लाख अस्सी हजार में, तो सर इसने इन्वेस्टमेंट सोल्ड कर दिया।
और इन्वेस्टमेंट कितने का सोल्ड कर दिया, यानी नुकसान कर लिया इसने बेचारे ने, कितने का नुकसान कर लिया, बीस हजार का, ठीक है। आगे देखते हैं क्या कहता है। एंड दस हजार इक्विटी शेयर इशू कर दिए इसने, नौ रुपए पर शेयर पेबल ऑन एप्लीकेशन। कहता है इसने दस हजार इक्विटी शेयर इशू कर दिया, वर इशूड एट नौ रुपए एप्लीकेशन पे मांग लिया। द कंपनी ऑल्सो, कंपनी ने डिबेंचर भी इशू करे सौ रुपए के हिसाब से, तो पैसा ही पैसा आ गया फिर से कंपनी के पास। सर कहां से पैसा आया कंपनी के पास? पैसा आया सबसे पहले equity share capital. Equity share capital कितने इशू किए, दस हजार किए, कितने रुपए, नौ, तो नब्बे हजार तो यहां से आ गए, तो ये पूरा ही हो जाएगा लगभग। इसके बाद बोला भैया और पैसा इंतजाम करो, तो दस हजार डिबेंचर इशू कर दिए, ट्वेल्व परसेंट हमने डिबेंचर इशू कर दिए। कितने डिबेंचर इशू कर दिए, दस हजार। एक डिबेंचर कितने का है, सौ रुपए का। देख लो कहीं प्रीमियम पे तो नहीं किया, नहीं सर प्रीमियम पे नहीं किया, तो यहां से तो अकेला ही ये निपटा दिया इसने, दस लाख तो यहीं से आ गए, तो पैसा तो बहुत सारा हो गया और बैंक के अंदर भी बहुत पैसा पड़ा हुआ है। कहता है on August 2012 the company made a bonus issue one equity share for each two equity share. कहता है कि वन इज टू टू में हम बोनस शेयर देंगे, मैंने भा-, बाद में देख लेंगे भाई बोनस को। Bonus share equity share held that date, it was also decided that only minimum reduction should be, कहता है also decide, decide to only minimum reduction should be made in the revenue reserve. कहता है रेवेन्यू रिजर्व को कम से कम इस्तेमाल किया जाए, तो भैया वही है, ये सब का चीज यूज करेंगे तो रेवेन्यू रिजर्व क्या होगा हमारा, कम से कम ही इस्तेमाल होगा, हर बार वही करते हैं। Draft journal entry including those relating cash transaction, record transaction and show the balance sheet on redemption after, जो भी प्रेफरेंशियल redemption होने के बाद है। मुद्दे की बात है ना, जो बोनस इशू है ना, यहां पे फंसा दिया क्वेश्चन ने कि बोनस इशू किसको देना। चलिए अभी देखते हैं, तो हम एक एक करके एंट्री करेंगे। मैं एक बार फिर से क्वेश्चन को यहां पे आराम से लिख देता हूं क्योंकि इतनी ज्यादा एंट्री नहीं है, तो साफ साफ फेयर फेयर क्वेश्चन को मैं लिख देता हूं। सर क्वेश्चन का पहले हिंट क्या कहता है क्वेश्चन में? सर क्वेश्चन में कहता है कि हम क्या करने वाले हैं, दस प्रतिशत preference share कैपिटल को वापस लेंगे जिसका पेमेंट करना है हमें पांच लाख, और इसको ऐसे नहीं देंगे, इसको सिक्योरिटी प्रीमियम भी देंगे पांच परसेंट, that is आपका पच्चीस हजार रुपए का सिक्योरिटी प्रीमियम। यानी सर preference share होल्डर को हम जो टोटल पेमेंट करेंगे वो पेमेंट कर देंगे दो पांच लाख पच्चीस हजार का। कहता है सर इसको फाइनेंस करने के लिए हमें पैसे का इंतजाम करना है, तो पैसे का इंतजाम कहां कहां से किया गया वो बताया जा रहा है। सर पैसे के इंतजाम से इसने याद आया कि क्या क्या करा है। सबसे पहले तो अपना इन्वेस्टमेंट ही बेच दिया इसने, और जो इन्वेस्टमेंट बेचा इसने वो बेचा कितने का, दो लाख, और ये ध्यान दीजिएगा तीन लाख का था, दो अस्सी का बेचा, मींस लॉस पे बेचा। और उसने इक्विटी शेयर इशू भी कर दिए। सर इक्विटी शेयर कितने, दस हजार इक्विटी शेयर, कहता है नौ रुपए ही मांगे अभी हमने, इसका मतलब सर नौ ही मांगे हैं, नौ पर शेयर पेबल ऑन एप्लीकेशन बस, तो मतलब सर नब्बे हजार।
और बोलता है मैंने टेन परसेंट डिबेंचर भी इशू कर दिए हैं और टेन परसेंट डिबेंचर कितने हैं सर? दस हज़ार। और गुना में सौ रुपए का एक तो दस लाख यहीं से इंतज़ाम हो गया। हमें तो पाँच पच्चीस का इंतज़ाम करना था, हमारे पास तो पता नहीं पंद्रह सोलह लाख रुपए आ गए करीब आसपास। आगे कहता है, एक अगस्त को कंपनी ने डिसाइड किया कि बोनस इशू करेंगे और ये काम कब चल रहा है ये? यानी सर तीस जून को ये सारा काम काज चल गया। तो 30 जून तक अगर मैं ये सारा काम काज कर भी दूँ तो मेरे पास जो इक्विटी शेयर मिलेगा मुझे, इक्विटी शेयर कितना मिलेगा? सर पुराने वाला इक्विटी शेयर नब्बे हज़ार है। और सर दस हज़ार हमने और भी इशू कर दिया तो टोटल अगर पुराने वाला इक्विटी शेयर देखा जाए तो कितना होगा? एक लाख इक्विटी शेयर हो जाएगा। तो जब आप बोनस डिसाइड कर रहे हो एक अगस्त को, जून के बाद सारे करने के बाद तो एक अगस्त को जब बोनस बोलोगे तो सबको ही अनाउंसमेंट जाएगा, नए वाले को भी जाएगा। तो जब नए वाले को बोनस शेयर जाएगा तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि हमें सबको देना है तो यहाँ पे एक समस्या फिर से क्रिएट हो जाती है, सर सबको दोगे तो इसने तो पूरे दस दे दिए, ठीक है, इसने तो नौ दिए। तो मैंने बोला हाँ भाई इसने नौ दिया, एक रुपए का और बोनस देके उसको फुल्ली पेड अप करो। क्योंकि बोनस देने का रूल ही ये था कि हम क्या कर ले, उसको फुल्ली पेड अप कर देंगे। ठीक है ना? तो एक रुपए का इसे क्या दे देंगे और बोनस, यानी एक बोनस ऐसा है जो कि दिख रहा है और एक बोनस ऐसा है जो कि दिख ही नहीं रहा आपको सवाल के अंदर। ठीक है? सवाल पूरा समझ में आ गया और कुछ भी नहीं है सवाल के अंदर बेसिकली। तो सबसे पहले हम सीआरआर की बात कर लेते हैं। तो सर हमने जो फ्रेश इशू किया है, देखा जाए तो ये इशू हमने दस हज़ार किया है। फेस वैल्यू कितना बन जाता है हमारा एक तरीके से नब्बे हज़ार रुपए कैश ज़रूर आए, लेकिन एक लाख के बराबर ही बनेगा ये। बोनस इशू दे देंगे तो एक लाख के बराबर बनेगा। हमें पाँच लाख का सीआरआर बनाना था, एक लाख का फ्रेश इशू हो गया तो चार लाख का और क्या बना लेना चाहिए? सीआरआर बना लेना चाहिए। सीआरआर के लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं? सिक्योरिटी प्रीमियम कर सकते हैं। बोला गया रिज़र्व को कम से कम यूज़ करो, तो भैया सीआरआर के लिए पहले सिक्योरिटी प्रीमियम इस्तेमाल करते हैं। Security premium account debit. Sir security premium में कितना पैसा पड़ा हुआ है? सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट, तो कितने पड़े हुए हैं हमारे पास? एक लाख, ये इस्तेमाल हो गया, लो जी। और बनाने हैं तीन लाख। तीन लाख हम कहाँ से कर ले सर? सरप्लस, सरप्लस में दो लाख है, तो सरप्लस किसको मिनिमम रिडक्शन बोला? रेवेन्यू रिजर्व को, तो कुछ भी कर दो सर, मैं जनरल रिजर्व ले लेता हूँ, बात खत्म करते हैं। जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट, कितने का डेबिट होगा जनरल रिजर्व सर? तीन लाख का। और टू में क्या बन जाएगा sir? C R R, C R R आ गया सर, कितने का सी आर आर आ गया? चार लाख का आ गया, बात ही खत्म, टेंशन खत्म। अब भाई preference share होल्डर के लिए हम फाइनेंस का भी इंतजाम कर लें। फाइनेंस का मतलब उसके जो वो बेचे था उसने इन्वेस्टमेंट वो देख लेते हैं। तो इन्वेस्टमेंट बेचा तो बैंक में पैसा आया सर, बैंक में कितना पैसा आया? बैंक में पैसा आया हमारा दो लाख अस्सी हजार। यहाँ नुकसान भी हो गया तो प्रॉफिट एंड लॉस से डेबिट हो जाएगा या सरप्लस से डेबिट कर दो आप, कितने का? बीस हजार का। और टू हमारा यहाँ पे क्या चला गया? इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट तीन लाख का इन्वेस्टमेंट चला गया। तो अब बेसिक सी एंट्री है बस ये सारी। इसके बाद क्या करें सर?
चलिए इसके बाद क्या करें जी, इसके बाद preference share holder को बुला लो भाई, दस percent preference share holder, preference share capital भाई कितने देने हैं, पांच लाख। और कुछ भी चाहिए भैया? हाँ भैया सिक्योरिटी प्रीमियम भी चाहिए। कितने चाहिए सिक्योरिटी प्रीमियम? पच्चीस हजार। अच्छा, इसका मतलब हमें preference share holder को देने हैं टोटल पांच लाख पच्चीस हजार। क्लियर है यहां तक? अगर आप preference share holder को पांच पच्चीस दे रहे हो तो बैंक से पेमेंट कर दो। क्या करोगे? Preference share holder account debit to bank, यही करने वाले हो ना। लो जी, क्या बैंक में पैसा है? ऐसे ही दे दोगे? बहुत पैसा है बैंक में हमारे। तो पांच लाख पच्चीस हजार की पेमेंट हो गई। ये तो हो गया preference share का redemption. अब इसके बाद हमें सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ भी करना है सर। सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करने के लिए कितने का प्रीमियम? पच्चीस हजार का। तो हमने तो यहाँ प्रीमियम ये इस्तेमाल कर लिया, फिर हम क्या इस्तेमाल करें पच्चीस हजार के लिए? जनरल रिजर्व कर लेते हैं या सरप्लस कोई भी इस्तेमाल कर लेते हैं, जनरल रिजर्व ही कर लेते हैं। यहां आ जाइए, बहुत छोटी सी एंट्री कर देते हैं, जी are to S P पच्चीस हजार, ठीक है। मैं ये वाली एंट्री मिटा रहा हूं क्योंकि ये मैं ऑलरेडी दोबारा मैं समझा चुका हूं, तो दोबारा समझाने की जरूरत है नहीं ये, इसलिए मैं इसको क्या कर रहा हूं, हटा रहा हूं और इसको ऊपर ले जाते हैं। चलिए अब बोनस इशू करेंगे। बोनस इशू के लिए सीआरआर होगा। बोनस इशू कितने किए हमने सर? बोनस इशू हमने किया, क्वेश्चन ने कहा है कि कितने करो यहां पे, तो इसको करने वाले हैं कितने बोला इसने? क्वेश्चन कहता है कि bonus issue also the company bonus issue करता है वन इक्विटी शेयर फॉर टू, यानी सर वन इज टू टू है, तो यानी वन डिवाइडेड बाई टू, तो सर हम पचास हजार बोनस शेयर इशू करने वाले हैं। तो पचास हजार सर जब बोनस इशू करोगे तो आपको पांच लाख सीआरआर की जरूरत होगी, और एक पार्टली पेड को फुल्ली पेड भी बनाओगे वहां पे भी आपको दस हजार का सीआरआर का जरूरत होगा। तो मैं पहले पार्टली पेड को फुल्ली पेड बना देता हूं। पार्टली पेड को फुल्ली पेड कैसे बनाएंगे? बहुत सिंपल है। पार्टली पेड को क्या करेंगे, share final call to equity share capital, partly paid up कितने, नौ में से एक बच गया था तो दस हजार। सर कहां से लें, इसको भी ले लेते हैं जी आर से, जी are to क्या कर दें, जी आर में से निकाल लिया पैसा, कहां डाल दें हम, जी आर से बोनस इशू। ये सारी एंट्री पहले कर चुके हो, कितने, दस हजार। उसके बाद फिर क्या करें, फाइनल कॉल को एडजस्ट कर दें, क्या करेंगे, bonus issue to share final call, दस हजार। कोई समस्या, कोई परेशानी, कोई दुविधा हो तो बता दें। चलिए सर, ये तो नॉर्मल हो गया। फाइनल बोनस इशू कर देते हैं सर। फाइनल बोनस इशू में सीआरआर कितना है? चार लाख करने हमें पचास हजार बोनस इशू है, तो पचास हजार इंटू में दस करोगे तो पांच लाख का इंतजाम करना है। तो पहले तो सीआरआर इस्तेमाल कर लिया हमने। सीआरआर कितना इस्तेमाल कर लिया सर? चार लाख। और भी पैसा उठा लो कहां से? जीआर से। अब चेक कर लो कहीं उठाते जा रहे हो। साढ़े सात लाख रुपए जीआर में था, चार यहां निकल गया, अभी बहुत है क्या? चलो फिर जीआर अकाउंट डेबिट, जीआर कितने? एक लाख रुपए, और टू कर दोगे क्या? बोनस इशू, बोनस इशू कितने हो गए? पांच लाख का। अब सिंपल सी बात है, बोनस इशू की एंट्री कर दो, bonus issue to equity share capital कितने? पांच लाख। खत्म जी, खत्म, एंट्री खत्म। और आपको लगता है कोई एंट्री करना है तो आप मुझे बता दीजिए। अच्छा, डिबेंचर इशू तो रह गया, फ्रेश इशू भी रह गया, डिबेंचर इशू भी रह गया, दो तो मेजर रह ही गया यार। बैलेंस शीट तो आप बनाओगे, बैलेंस शीट आपने बनाना है तो दो एंट्री तो हम भूल ही गए। कौन सा? फ्रेश इशू। फ्रेश इशू क्या करेंगे? Bank account debit to share application. Sir नौ रुपए किए हैं इसने तो दस हजार इंटू में नौ, दैट इज नब्बे हजार, नब्बे हजार। अगली entry share application to equity share capital नब्बे हजार। अगली entry bank to ten percent debenture दस लाख। अगली एंट्री डिबेंचर एप्लीकेशन, मैंने यहां डिबेंचर एप्लीकेशन लिखना है। कुछ बच्चे कह सकते हैं सर डिबेंचर तो इशू करना नहीं आता, कोई बात नहीं, सिंपल है, डिबेंचर एप्लीकेशन लिख दो जैसे उसका करते हैं। और टू टेन परसेंट डिबेंचर दस लाख। जी अब खत्म हो गया। अब मैं एक एक करके एंट्री भी काउंट करवा देता हूं। सबसे पहले हमने इसका इंतजाम भी कर लिया ड्यू पेड preference share का, तो यहां से देखिए, यहां से, यहां से, यहां से, यहां से जो भी एंट्री गई है preference share को पेमेंट करने का, इन्वेस्टमेंट बेचने का हमने यहीं पे एंट्री कर दिया है। इक्विटी शेयर इशू करने का हमने एंट्री एक इधर करा और एक ऊपर कर दिया। डिबेंचर इशू करने का भी एक एंट्री हमने कर दिया। बोनस इशू का हमने एक तो यहाँ पे जो फाइनल पेड अप बनाया और दूसरा फाइनली बोनस इशू की हमने एंट्री कर दी। तो जो जो सवाल में बोला था वो हमने कर दिया है। ट्वेल्व परसेंट है, टेन की जगह पे ट्वेल्व करा है इसने, ओके चलो इसको ट्वेल्व कर देते हैं। कहाँ गया, कहाँ गया, इसको ट्वेल्व कर देते हैं।
ठीक है, आगे क्वेश्चन में क्या कहता है, draft journal entry including those related transaction record. तो सर कर दिया हमने। शो बैलेंस शीट, तो बैलेंस शीट जब आप बनाओगे तो preference share हो जाएगा जीरो, इक्विटी शेयर में और जुड़ जाएंगे कितने, दस हजार नए और पचास हजार और बोनस वाले। सिक्योरिटी प्रीमियम भी हो जाएगा जीरो। जनरल रिजर्व में कितना था सर, साढ़े सात लाख था जनरल रिजर्व में, धीरे धीरे करके निकालते गए। यहां पे कितना निकाला, तीन लाख। और सर यहां पे कितना निकाला, और कहां निकाला हमने, पच्चीस हजार और एसपी में निकाल लिया, एक लाख रुपए इधर निकाल लिया। तो जो भी माइनस प्लस करके आएगा जनरल रिजर्व में। सिक्योरिटी प्रीमियम में से एक प्रॉफिट एंड लॉस से माइनस हो जाएगा, बीस हजार ही आ जाएगा। करंट लाइबिलिटी पे कोई चेंजेस नहीं, फिक्स एसेट्स यही रहेगा। ये क्या हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट हमारा ये हो जाएगा जीरो। स्टॉक पे कोई फर्क नहीं, डेटर पे, कैश एट बैंक पे फर्क पड़ेगा। कैश एट बैंक कितने का, एक पिछहत्तर। एक पिछहत्तर में सबसे पहले हमारे पास नब्बे हजार आ गए इक्विटी से, दस लाख आ गए हमारे पास डिबेंचर से, दो लाख पिचासी हजार, दो लाख अस्सी हजार आ गए कहां से हमारे पास सर, दो अस्सी आ गए जो कि हमारे पास इन्वेस्टमेंट सोल्ड हुआ, ये तो पैसे आ गए। इसमें से माइनस क्या कर दोगे सर, माइनस जो आपने पेमेंट किया है, कितना पेमेंट किया है सर, पांच लाख पच्चीस हजार माइनस करोगे तो जो बैलेंस बचेगा वो बैंक में बैलेंस हमारा बच जाएगा और नई बैलेंस शीट बनके तैयार हो जाएगी। तो ये पूरा का पूरा हमारा क्वेश्चन था जिसके अंदर बोनस शेयर भी था। किसी बच्चे का कोई डाउट है तो बताइए। लॉस माइनस कर दिया ना सरप्लस से। यस, ये भी क्वेश्चन जे आर मोंगा का है। तो भैया एक बच्चे ने मुझे बहुत सही याद दिलाया, क्या सिक्योरिटी प्रीमियम इस्तेमाल हो सकता है? ना जी ना, मैंने बताया था स्पेशली सिक्योरिटी प्रीमियम इस्तेमाल नहीं हो सकता, तो यहां पे आपको जीआर से ही लेना पड़ेगा। देखा, एक बच्चे ने देख लिया, आपको सब पता नहीं कहाँ ध्यान है आप लोगों को। यहां हो ही नहीं सकता सर, ये चार लाख ही होगा। तो यहां पे और हो जाएगा, और ये एसपी टू एसपी ना हम सिक्योरिटी प्रीमियम ले लेंगे, ठीक है, यहां कर लेंगे SP to SP security premium. अब बच गए सिक्योरिटी प्रीमियम पिछहत्तर, तो पिछहत्तर पहले मैं सीआरआर जो है ना, ये चार लाख रुपए है ना, तो मैं ये लूंगा पच्चीस, ओके, और मैं ले लूंगा एसपी को ले लूंगा पिछहत्तर। समझ में आया क्या चेंजेस किया मैंने, आया समझ में? बाकी सब कुछ ठीक है। और यहां जीआर की जगह पे कर दूंगा मैं, अरे एसपी। जी हाँ बिल्कुल सही बोला, security premium can not use for redemption of preference share, but redemption of debenture को यूज करने के लिए किया जा सकता है। फर्स्ट एंट्री चार लाख बता दो, चार लाख कैसे हुआ सर? देखो एक लाख का आपका पांच लाख रुपए का आपको इंतजाम करना है फेस वैल्यू, पांच लाख में से एक लाख का तो फ्रेश इशू ही हो जाता है आपका, तो एक लाख का जब आपका फ्रेश इशू हो गया तो सिर्फ सीआरआर चार लाख का बनेगा।
बताइए डाउट।